सामूहिक खलिहान में अचानक लगी आग, तीन पुंज जलकर हुआ राख। नवादा जिले के वारसलीगंज प्रखंड के झौर गाँव में सामूहिक खलिहान में अचानक आग लग जाने के कारण खलिहान में लगे धान से भरा पुंज जलकर राख हो गया, जिससे हजारों रुपये का मूल्य की धान एवं बिचाली जलकर राख हो गया। आग लगने की सूचना बाद में स्थानीय थाना से पहुँचे मिनी दमकल के साथ साथ गाँव के लोगों निजी पंप सेट के सहारे युवाओं ने घंटों मकसद के बाद आग पर काबू पा सका। इस दौरान झौर ग्रामीण गरीब किसान लखन प्रसाद, सरजू प्रसाद तथा मणिकांत कुमार के हजारों रुपये का मूल्य की धान जलकर राख हो गई। ग्रामीणों ने मिली जानकारी के अनुसार तीनों किसान की सारी धान का फसल खलिहान पहुँच गया था। उसमें आग लग जाने के कारण तीनों पीड़िता किसान बिना धान के हो गए। संवाद प्रेरणा तक आग लगने के कारण का पता नहीं चल सका था। पीड़िता किसान ने जिला अधिकारी से आपदा राहत कोष के कोष के तहत उचित सरकारी सहायता की मांग किया है।